Hello friends, welcome back to this channel lakshyatakaapkesath। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। आज है फिफ्थ अगस्त और चलिए आज का जो भी हम लोग का इम्पोर्टेंट सीरीज़ है उसको हम लोग डिस्कस करते हैं जो कल रात तक के सुर्खियों से बने हुए हैं। सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है तो लेक्चर को बिल्कुल स्किप मत करिएगा, लास्ट तक देखते रहिए और इम्पोर्टेंट पॉइंट को नोट डाउन करते चलिए ताकि लास्ट टाइम आप रिविज़न उसको बहुत ही अच्छे से कर सको। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले जिसने भी अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया जाकर के उसको ज्वाइन कर लीजिए। जिससे हमारे इंस्टाग्राम से जुड़ना वो भी कनेक्ट हो सकता है। सभी की लिंक आपको इस चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सेशन को स्टार्ट करने से पहले आज का जो मोटिवेशन कोट है उसको देख लेते हैं, उस फिर उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करते हैं। जिस काम में आप सफल होना चाहते हैं पहले उस काम के पीछे की सारी जानकारी निकाल लें और फिर उस काम को शुरू करना, करना उस काम को करना शुरू कर दें। सही कहा रहा है कि अगर आपको कोई भी काम करना है और उसमें सक्सेस होना है, सफल होना चाहते हैं, तो पहले तो आपको उसके बारे में हर चीज़ जान लेना चाहिए कि क्या है, कैसे स्टार्ट करना है, क्या करना पड़ेगा, कितना टाइम लगेगा, सब कुछ। कोई किस कोई भी प्रिपरेशन के लिए पहले इसको सिलेबस को देख लीजिए कि उसका सिलेबस, जितनी बार सिलेबस क्लियर करेंगे वो आपके संभावना सफल होने की चांसेस बढ़ जाती है। तो पहले क्या करना, आपको हर चीज़ की जानकारी, मतलब जिस चीज़ में आपको जाना उसकी जानकारी निकाल लीजिए, फिर उस पर आप काम करना डेडिकेशन के साथ स्टार्ट कर दीजिए, फिर सफलता आपके हाथ में है। चलते हैं सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आज का देख लेते हैं क्या कह रहा है। हाल ही में चर्चा में रहा हेली फायर मिसाइल, जिसे निंजा बम के रूप में भी जाना जाता है, इसे किस देश द्वारा विकसित किया गया है? पहले तो हमें ध्यान रखना है हेली फायर, ये है हेली फायर मिसाइल, जैसा कि आप लोगों को इमेज में दिख रहा होगा। हेली फायर मिसाइल, इसका नाम है आर नाइन एक्स। इसे किस नाम से जाना जाता है? निंजा बम के रूप में भी जाना जाता है। निंजा बम के रूप में भी इसे जाना जाता है। निंजा मिसाइल के नाम से भी इसे जाना जाता है। इस इस मिसाइल की जो प्रोग्रामिंग है और डिज़ाइन है कुछ ऐसे तरीके से की गई है जिससे क्या हो, ये डिज़ाइन इसकी ऐसे की गई है जिससे इसका जो टारगेट सेट किया जाए वो तो ख़त्म हो जाए, जिससे टारगेट ख़त्म हो जाए और आम नागरिक को भी कम से कम नुकसान हो। और इसी खासियत के चलते ही चरमपंथी समुदाय के समुदाय के समूह के नेताओं को मारने के लिए अमेरिकी सलाहकार का यह पसंदीदा अधिकार बन गया है। तो ये किसके द्वारा विकसित किया गया है? अमेरिका के द्वारा ये विकसित किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। अभी क्या हुआ है, अल जवाहिरी को मारने के लिए इस मिसाइल को प्रीडेटर ड्रोन से दागा गया, इसीलिए ये चर्चा में। इस मिसाइल के पास कोई वारहेड नहीं है। इसमें छह ऐसे ब्लेड होते हैं जो निशाने को भेदने के साथ उसे काट भी देते हैं। इस मिसाइल को फ्लाइंग जिंसो भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? फ्लाइंग जिंसो भी कहा जाता है। फ्लाइंग जिंसो भी इसको कहा जाता है। और इसके बारे में जान लेते हैं कि लॉकहीड मार्टिन और लॉकहीड मार्टिन और ग्रुम्मन द्वारा ये विकसित किया गया है। किसके द्वारा विकसित किया गया? मैं यहाँ नाम लिख दे रही हूँ, एक मिनट।
मार्टिन और नॉर्थ्रॉप ग्रुम्मन ग्रुम्मन द्वारा ये विकसित किया गया है। ये हेल्प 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 फायर मिसाइल में निंजा के अलावा लॉन्गबो, इसको निंजा के अलावा लॉन्गबो लॉन्गबो, रोमियो रोमियो जैसे अन्य प्रकार हैं इसके। ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। हेल फायर वास्तव में हेलीबोर्न, लेज़र फायर और फॉरगेट मिसाइल का एक संक्षिप्त नाम है। ये जो हेल फायर है इसमें लेज़र है, हेलीबोर्न है, फायर और फॉरगेट मिसाइल का एक ये संक्षिप्त नाम इसका रख दिया गया है। और इसे Apache A H sixty four attack helicopter से टैंकों को लक्षित करने के लिए अमेरिका में विकसित किया गया था। 2017 में कथित तौर पर निंजा मिसाइल का इस्तेमाल सीरिया में अलकायदा के तत्कालीन नंबर दो के जो नेता हैं अबू खैर अल मसूरी को मारने के लिए किया गया था। 2017 में इसका यूज़ किया गया था निंजा मिसाइल का। क्लियर? कहाँ पे? सीरिया में अलकायदा। क्लियर हो गया होगा। लगभग उसी समय सीरिया में अन्य लक्ष्य के खिलाफ भी इसका यूज़ किया गया था। 2020 में और फिर 2022 में अफगानिस्तान में तालिबान के ठिकानों के खिलाफ भी इसका इस्तेमाल किया गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि क्या किया गया। तो चलिए ठीक है, लेकिन इसको निंजा बम भी कहते हैं और भी जो मैंने नाम बताया वो सारा आपको नोट कर लेना है। और ये किसके द्वारा विकसित किया गया है? अमेरिका के द्वारा, ये ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए लिखा है, एक मिनट, ये देखिए यहाँ पे लिखा है नो वारहेड, यहाँ पे सीकर सिस्टम, ब्लेड्स, ये ब्लेड छह ब्लेड ऐसे लगे हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तीन अगस्त 2022 को भारत के 10 स्थल रामसर सूची में शामिल हुए हैं। अब भारत में कुल कितने रामसर स्थल हो गए हैं? तो टोटल हो गए हैं चौंसठ। पहले उनचास थे, उनचास में पाँच जोड़ा गया, अभी कुछ दिन पहले मैंने बताया था, तो चौवन हो गए थे। अब चौवन में दस और जोड़ दीजिए तो ये कितने हो गए? सिक्सटी फोर हो गए, चौंसठ हो गए। तो टोटल भारत में अब कितने रामसर स्थल हैं? चौंसठ हैं। अब चलिए इसके बारे में हम लोग अच्छे से पूरा डीप पढ़ लेते हैं। एक मिनट, जो रामसर सूची अभी इसमें रामसर स्थल ऐड किए गए हैं, सबसे ज़्यादा उसमें तमिलनाडु के हैं। तमिलनाडु के टोटल इस बार जो ऐड किए गए हैं छः हैं। उसके बाद आपके ओडिशा का है, गोवा का है, कर्नाटका का है, मध्य प्रदेश का है, ये चार। तो छः प्लस चार, चार कहाँ का हो गया? एक एमपी, एक गोवा, एक कर्नाटक और एक ओडिशा। तो इस हिसाब से आपके छः और चार ये दस हो गए। अब हमें ये जानना वो कौन कौन से हैं। जैसे तमिलनाडु का क्या है, कुथनकुलम पक्षी अभ्यारण्य, तमिलनाडु का कुथनकुलम, कुथनकुलम पक्षी अभ्यारण्य, क्लियर। और तमिलनाडु का एक है मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व, मन्नार की खाड़ी समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व, ये भी क्या है, तमिलनाडु का है। और क्या, वेदांत गल पक्षी अभ्यारण्य, ये भी तमिलनाडु का है। वेदांत, एक मिनट, वेदांत गल पक्षी अभ्यारण्य, वेदांत गल पक्षी अभ्यारण्य, ये भी तमिलनाडु का है। और बेलोड पक्षी अभ्यारण्य, बेलोड पक्षी अभ्यारण्य, ये भी तमिलनाडु का है। और एक तमिलनाडु का है उदय मार्थनपुरम, उदय मार्थद, मार्थदपुरम, तमिलनाडु का एक फिर से लिख दे रही हूँ, उदय मार मार्थंदपुरम, ये भी आपका, ये पक्षी अभ्यारण्य जो है, ये भी पक्षी अभ्यारण्य है, ये भी आपका इसमें तमिलनाडु का है। और बात करते हैं ओडिशा की, तो ओडिशा का है सतकोसिया, सतकोसिया गॉर्ज, सतकोसिया गॉर्ज, ये आपका ओडिशा का है। नंदा झील कहाँ का है, गोवा का है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन इस बार हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा। नंदा झील गो, गोवा। और कर्नाटक का क्या है, रंगन, रंगन थितु, रंगना थितु, ये कहाँ का है, कर्नाटका का है। और मध्य प्रदेश का है सिरपुर, मध्य प्रदेश का है सिरपुर आर्द्रभूमि मध्य प्रदेश। तो ये दसों आपको ध्यान रखनी है कि कौन सा कहाँ का है। अब ये जो रामसर सूची होती है, रामसर सूची, इसका उद्देश्य क्या होता है, तो इसका उद्देश्य जो है वो आर्द्र भूमियों का एक अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क विकसित करना है और इसे सुरक्षित रखना है। इसका उद्देश्य आर्द्र भूमियों का एक अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क विकसित करके इसको सुरक्षित रखना है, जो इनके पारिस्थितिक तंत्रों के तंत्र घटक प्रक्रियाएँ लाभों के संरक्षण के जरिए वैश्विक जैविक विविधता की सुरक्षा और मानव जीवन के लिए ये क्या है, महत्वपूर्ण है। तो इसमें शामिल किए दस नए स्थलों में छः आपके तमिलनाडु, गोवा, एक कर्नाटका, एक मध्य प्रदेश, एक ओडिशा का एक स्थल शामिल है। और अब इस हिसाब से देखा गया है तो भारत और चीन, भारत और चीन संयुक्त रूप से जो है किस इस आर्द्रभूमि के मामले में संयुक्त रूप से जो है वो फर्स्ट रैंक पर हैं। संयुक्त रूप से भारत और चीन क्या है इसमें फर्स्ट रैंक पर हैं। और रामसर सूची में शामिल किए गए दस में से मैंने आपको क्लियर करा दिए हैं। और ये भारत का जो लक्ष्य है, क्या लक्ष्य है कि 75 वर्षों में, अपने स्वतंत्रता के 75 वर्षों में वो अपनी 75 आर्द्र भूमियों के लिए मान्यता प्राप्त करने का लक्ष्य लेकर के चल रहा है। और रामसर जो ये दिया है यहाँ पे, रामसर ये ईरान में एक शहर है। रामसर ईरान में एक शहर है, एक स्थान है, जहाँ पर 1971 में, कब? 1971 में अंतर्राष्ट्रीय आर्द्रभूमि संधि पर क्या हुआ था? हस्ताक्षर हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय आर्द्रभूमि पर क्या हुआ था? हस्ताक्षर हुआ था। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा बहुत ही अच्छे से पूरी, जो भी मैंने अभी आपको डिस्कस आपके साथ किया है। और अगर पूछ ले विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाते हैं, तो 2 फरवरी को मनाते हैं। विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी को मनाते हैं। ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, ये भी आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस क्वेश्चन को भी क्या करिए, स्टार बना लीजिए, इंपॉर्टेंट है। हाल ही में चर्चा में रहा पहला, हाल ही में चर्चा में रहा पहला, कौन सा पहला है? सर्व महिला स्वतंत्र, सर्व मतलब सभी, सर्व का मतलब सभी, सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोही और निगरानी मिशन की कप्तान कौन है? तो ये कप्तान कौन है? आंचल शर्मा। चर्चा में रहा पहला सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोही और निगरानी मिशन की कप्तान कौन है? वो है आंचल शर्मा। तो इन्होंने अभी क्या किया है, ये, ये इनका क्या जो अभी आंचल शर्मा ने क्या किया गुजरात में, कहाँ पर? गुजरात, गुजरात में naval air, naval air conclave, conclave. तो गुजरात में नेवल एयर, सॉरी कॉन्क्लेव नहीं एनक्लेव, एक मिनट, गुजरात में, में नेवल एयर एनक्लेव, एनक्लेव कहाँ पर? गुजरात, पोरबंदर, पोरबंदर में स्थित। गुजरात में नेवल एयर एनक्लेव पोरबंदर में स्थित भारतीय नौसेना, भारतीय नौसेना, नौसेना वायु स्क्वाड्रन, स्क्वाड्रन, स्क्वाड्रन 314, क्या नाम है इसका? 314, नौसेना वायु स्क्वाड्रन 314, I N S इसको कहेंगे हिंदी में, आ, मत, मतलब इंग्लिश में I N A S, I N A S, Indian Navy air squadron, Indian Navy air squadron 314, ये इसका नाम है। क्लियर? तो ये 314 की पाँच महिला अधिकारियों ने, पाँच महिला अधिकारियों ने किस पर, यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ, एक मिनट चेंज कर लूँ थोड़ा ताकि आप लोग को क्लियर रहे। ने कहाँ पर, डोर्नियर, डोर्नियर 228, डोर्नियर 228 ये क्या है? विमान है। ये क्या है? विमान है। तो डोर्नियर 228 विमान में उत्तरी अरब सागर के ऊपर पहली सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोही और निगरानी मिशन को पूरा करके इतिहास रच दिया है। फिर से बता रही हूँ कि गुजरात में नेवल एयर एनक्लेव पोरबंदर में स्थित भारतीय नौसेना वायु स्क्वाड्रन 314 की पाँच महिला अधिकारियों ने इस विमान, कौन सा विमान? डोर्नियर 228 विमान में उत्तरी अरब सागर के ऊपर पहली सर्व महिला स्वतंत्र समुद्र टोही और निगरानी मिशन को पूरा करके इतिहास रचा है। ये आपको मैंने बता दिया है। और इसको जो, इस मिशन की जो कप्तान है उनका नाम है आंचल शर्मा। क्या नाम है उनका? आंचल शर्मा। और इनके साथ सहयोगी पायलट के रूप में जो थी वो थी लेफ्टिनेंट शिवांगी, वो थी लेफ्टिनेंट शिवांगी, लेफ्टिनेंट शिवांगी। और लेफ्टिनेंट अपूर्वा गीते सामरिक तथा सेंसर अधिकारी जो थी उनका नाम था लेफ्टिनेंट पूजा और सब लेफ्टिनेंट पूजा शेखावत। तो ये पाँच लोगों थी जो जिन्होंने सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोही और निगरानी मिशन को क्या किया है, सफलतापूर्वक, सफलतापूर्वक इसको क्या किया है, वहाँ पर अरब सागर के ऊपर पहली जो ये टोही थी उस निगरानी मिशन को पूरा इन्होंने किया है। तो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा बहुत ही अच्छे से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बस आप लोग क्या करिए, तुरंत इसको लाइक कर दिया करिए। लाइक करने में बिल्कुल कंजूसी मत करिए, एक लाइक करने में आपका बिल्कुल कुछ नहीं जा रहा है। और नए व्यूवर्स प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दिया करिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, 2 अगस्त 2022 को किसे प्रधानमंत्री कार्यालय में पीएमओ के निदेशक पद पर नियुक्त किया गया है? किसे किया गया है? तो किया गया है पीएमओ के पद पर नियुक्त श्वेता सिंह को। किसे किया गया है? श्वेता सिंह को पीएमओ के पद पर क्या किया गया है, नियुक्त किया गया है। तो चलिए इसको भी हम लोग डीपली पढ़ लेते हैं और देख लेते हैं ये क्या कह रहा है। तो किसे नियुक्त किया गया गाइस? श्वेता सिंह को किया गया है। बाकी और भी देख लेते हैं। तो ये जो श्वेता अधिकारी हैं ये आईएफएस अधिकारी हैं, आईएफएस अधिकारी अधिकारी इन्हीं को पीएमओ में निदेशक पद पर नियुक्त किया गया है। और ये पीएम, पीएमओ ऑफिस जो है, पीएमओ जो है, प्रधानमंत्री ऑफिस जो है, इसको, इसको मोरारजी देसाई ने, मोरारजी देसाई ने पीएम सचिवालय नाम कर दिया था, इसका पीएम सचिवालय नाम कर दिया था। और अगर पीएमओ के हेड की बात किया जाए कि हेड कौन है यहाँ के, तो कैबिनेट सचिव। कौन है? कैबिनेट सचिव, कैबिनेट सचिव। क्लियर, ये आपको ध्यान रखना है, ये नाम इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। श्वेता सिंह को पीएमओ का निदेशक अपॉइंट किया गया है। और कुछ अभी रिवीजन कर लेते हैं जो भी अभी हाल ही में नियुक्तियां हो रही हैं, जैसे कि पीआईबी, अभी कल मैंने बताया था पीआईबी के महानिदेशक कौन है? सत्येंद्र प्रसाद। दिल्ली के नए पुलिस आयुक्त कौन है? संजय अरोड़ा। राकेश अस्थाना के स्थान पर इंदर मिल गिल कौन है? वर्ल्ड बैंक के, वर्ल्ड बैंक के बनाए गए हैं, ये भी मैंने बताया था। और दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है? विनय कुमार सक्सेना, ये भी आपको ध्यान रखना है। हाँ, एक और देख लीजिए, के वी आई सी खादी ग्रामोद्योग आयोग के हेड कौन बनाए गए हैं, उनका क्या नाम है? मनोज कुमार, मनोज कुमार, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक अगस्त 2022 से 30 सितंबर 2022 तक किस राज्य में ऑपरेशन मुक्ति अभियान चलाया गया है? कहाँ चलाया गया जा रहा है मुक्ति? तो उत्तराखंड में। क्यों कहते हैं ना उत्तराखंड देवों की भूमि है, वहाँ जाइए तो क्या मिल जाती है? मुक्ति मिल जाती है। देवों की भूमि में जाइए तो वहाँ मुक्ति मिल जाती है। तो ऑपरेशन मुक्ति अभियान कहाँ का है? ये कहाँ का है? उत्तराखंड का है। ऑपरेशन मुक्ति अभियान कहाँ का है? ये उत्तराखंड का है। अब इसमें होता क्या है, ये उत्तराखंड राज्य में स्टार्ट किया गया है। कब तक के लिए? दो माह के लिए इसको स्टार्ट किया गया है, दो माह के लिए इसको स्टार्ट किया गया। अब ये एक अगस्त से चलेगा और तीस सितंबर तक चलने वाला है। एक अगस्त से स्टार्ट होकर के तीस सितंबर तक ये चलेगा। और इसमें ये इसका उद्देश्य क्या है? ऑपरेशन मुक्ति किस चीज़ से मुक्ति इनको दिलाना है? तो भिक्षावृत्ति से मुक्ति दिलाना है, भिक्षावृत्ति से इनको मुक्ति दिलाना है। तो भिक्षावृत्ति, भिक्षावृत्ति में जो संलिप्त बच्चे हैं उन, उनको प्रेरित करने के लिए स्टार्ट किया गया है। और टैग लाइन रखी गई है भिक्षा नहीं शिक्षा दो। क्या टैग लाइन रखी गई है? भिक्षा नहीं, भिक्षा नहीं शिक्षा दो। तो जो बच्चे क्या हैं भिक्षावृत्ति में संलिप्त हैं उन्हीं को प्रेरित करने के लिए ये स्टार्ट किया गया था, स्टार्ट किया गया है और स्टार्ट किया जा रहा है, चलाया जा रहा है, दो महीने तक चलेगा ऑपरेशन मुक्ति अभियान, यानी भिक्षा नहीं शिक्षा दो। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने हाल ही में भारत के 49 नंबर के जो मुख्य न्यायाधीश हैं, सीजेआई हैं, उनके लिए किसके नाम की सिफारिश की है? तो किसके नाम की सिफारिश की है अभी इसमें? तो जो उनचास नंबर के होंगे वो जस्टिस यू यू ललित, अभी 48 चल रहे हैं और 48 के नंबर के कौन है? N V Ramana, N V Ramana, N V Ramana, ठीक है। और अभी उनचासवें नंबर में उनचा, इनके, इनके बाद कौन बनने की सिफारिश की जा रही है? जस्टिस यू यू ललित। और ये आपको ध्यान रखना है। और ये माना जाता है, ये इसमें प्रावधान है कि जो दूसरा सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश होगा, दूसरा सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश होगा वही क्या होगा, वही इस पर बनेगा। तो वो कौन है? जस्टिस यू यू ललित है। जैसा कि आपको न्यूज़पेपर में दिख रहा होगा, इसकी कटिंग मैंने यहाँ शेयर कर दी है कि भारत के प्रधान न्यायाधीश सीजेआई जो है एन वी रमन, इन्हें बृहस्पतिवार को अपने उत्तराधिकारी के तौर पर न्यायमूर्ति उदय उमेश ललित, तो यू यू ललित का मतलब है उदय उमेश, उदय उमेश ललित, इनके नाम की क्या है, सिफारिश की है। तो ये आपको ध्यान रखना है। न्यायमूर्ति रमन ने 24 अप्रैल 2021 को देश के 48वें प्रधान न्यायाधीश के रूप में अपना पदभार संभाला था। और उन्होंने अपने पूर्ववर्ती, इसके पहले कौन थे, एस एस बो, एस ए बोबडे थे, एस ए बोबडे। तो ये सैंतालीसवें एस, एस ए बोबडे जो थे सैंतालीस नंबर के थे, एन वी रमना अड़तालीस नंबर के हैं। और अब ये जब होंगे उदय उमेश ललित जब होंगे 49 नंबर के ये होंगे। और उच्चतम न्यायाधीश के न्याय, उच्चतम न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं, उनका कार्यकाल पैंसठ वर्ष होता है। पैंसठ वर्ष की आयु में वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया। और इसमें क्या पॉइंट है आपके लिए कि इसमें क्या किया गया है, प्रधान न्यायाधीश के सचिवालय को विधि और न्याय मंत्री किरण रिजिजू, विधि और न्याय मंत्री कौन है, किरण रिजिजू हैं। तो इन्होंने इस, इनका सिफारिश करने का अनुरोध किया है, इनके नाम के लिए ये भेजा है। और न्यायमूर्ति ललित का जन्म, तो उनके जन्म से हमें नहीं मतलब है, बस हमें इतना पता होना चाहिए था जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। और ये जो न्यायाधीश, ये भाग पाँच में आता है, न्यायाधीश का जो है मतलब ये भाग पाँच में आता है, जो कि आपका आर्टिकल चलता है भाग पाँच में बावन से एक सौ इक्यावन, बावन से एक सौ इक्यावन, ये सबसे बड़ा भाग है। ये भाग पाँच जो है सबसे बड़ा भाग संविधान में माना जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर ये पूछ ले सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश वो थी फातिमा बीबी। कौन थी? फातिमा बीबी। अब जब सुप्रीम कोर्ट का नाम आया तो ये भी डिस्कस कर लेते हैं। आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के तहत मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करने के लिए क्या करती है, उनको गारंटी देती है। किस आर्टिकल के तहत? अगर उनके मौलिक अधिकार का कुछ उल्लंघन हो रहा है तो उन्हें आर्टिकल 32 के तहत वो गारंटी देती है उसकी रक्षा करने के लिए। और 226 के तहत हाई कोर्ट में ये प्रावधान है। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। और एक आर्टिकल है 129, इसमें सुप्रीम कोर्ट का अभिलेख न्यायालय होना ये बताया गया है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सातवें नंबर का क्वेश्चन है, 14 से 31 अक्टूबर 2022 तक भारत और किस देश के मध्य एक मेगा सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास आयोजित किया जाएगा? तो ये किसके किसके बीच आयोजित किया जाएगा? ये किया जा रहा है अमेरिका के बीच। जैसा कि आज का हमारा थंबनेल है कि भारत और अमेरिका के बीच ये किया जाएगा।
भारत और अमेरिका के बीच क्या है वो? युद्ध अभ्यास है, युद्ध अभ्यास। क्लियर। ये कहाँ किया जा रहा है, करने जा रहे हैं दोनों? ये किए करने जा रहे हैं उत्तराखंड है। उत्तराखंड में एक स्थान है जिसका नाम है औली। उत्तराखंड का एक स्थान है औली, वहाँ पर ये लोग अक्टूबर में, और कब होगा ये अभी नहीं होगा, यहाँ पे लिखा है 14 से 31 अक्टूबर ये अभ्यास, युद्धाभ्यास होगा। और इसमें भारत और अमेरिका के मध्य कई समझौते भी हो सकते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि उत्तराखंड के औली में 14 से 31 अक्टूबर तक भारत और अमेरिका के मध्य क्या होगा, सैन्य अभ्यास होगा जिसका नाम युद्ध अभ्यास। और ये युद्ध अभ्यास जो होगा ये इस बार का कौन सा संस्करण है, 18वें नंबर का संस्करण है। कौन सा संस्करण है, 18वां संस्करण है। इसके पहले 2021 में, 2021 में अमेरिका के अलास्का में, अमेरिका के अलास्का में, अमेरिका के अलास्का में दोनों देशों के मध्य सैन्याभ्यास हुआ था। और इसका मकसद क्या है, उद्देश्य क्या है, तो भारत और अमेरिका की सेना के बीच समझ, सहयोग और सक्रियता को क्या करना, बढ़ाना है। क्लियर हो गया होगा। अगर और भी कुछ इससे संबंधित और भी फैक्ट की बात करें कि इसके अलावा दोनों देशों में, अमेरिका और भारत के बीच में 2018 में एक समझौते पर हस्ताक्षर हुआ था, उसका नाम था कॉमकासा। कॉमकासा इसका फुल फॉर्म का क्या है, तो संचार संगतता और सुरक्षा समझौता। संचार संगतता और सुरक्षा समझौता, इस पर क्या हुआ था, हस्ताक्षर हुआ था। इसका उद्देश्य क्या था कॉमकासा का, दोनों सेनाओं के मध्य अंतर संचालन प्रदान करना। इससे, इसके तहत भारत क्या है, इस संधि के तहत, इस समझौते के तहत भारत अमेरिका से, कौन, भारत क्या करता है, अमेरिका से उच्च तकनीक क्या करेगा, खरीद सकेगा। वहीं 2020 की बात करें तो भारत और अमेरिका ने द्विपक्षीय रक्षा संबंध को बढ़ावा देने के लिए एक B E C A, B C A यानी basic exchange and cooperation agreement समझौते पर मुहर की, हस्ताक्षर लगाया था, मुहर लगाई थी। और ये समझौता जो बी ई सी ए है ये दोनों देशों के बीच उच्च अंत सैन्य प्रौद्योगिकी, रसद और भू स्थानिक मानचित्रों को क्या करता है, साझा करता है। तो ये सारे आपको बहुत ही अच्छे से उम्मीद है क्लियर हो गए होंगे। बस आप फटाफट क्या करिए, सेशन को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और जो भी नए हैं वो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देख लेते हैं कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मुख्यमंत्री समान शिक्षा राहत सहायता एवं अनुदान ChIrag_yojana शुरू की है? किसने शुरू की? हरियाणा ने। ChIrag, चिराग। क्लियर? कौन सी योजना? चिराग। और ये किसने स्टार्ट की है? ये स्टार्ट किया है हरियाणा राज्य सरकार ने। अब जब चिराग जो यहाँ इंग्लिश में लिखा है, इसका हम लोग फुल फॉर्म जान लेते हैं क्या है। तो ChIrag CM, CMs, ChIrag CMs, ये तो सीएम, सीएम चीफ मिनिस्टर होता है ना, चीफ मिनिस्टर, तो उस चीफ से सीएच ले लिया है। सीएम्स इक्वल एजुकेशन, यहाँ लिख दे रही हूँ, equal, equal education, equal education relief. अब आर से क्या हो जाएगा? रिलीफ, रिलीफ। ए से क्या हो जाएगा? असिस्टेंस, असिस्टेंस। एंड जी से क्या हो जाएगा? Grant, and grant, and grant. यानी CM's equal education relief assistance and grade, sorry grant. तो ये आपको ध्यान रखना है। ये ChIrag_yojana कहाँ से स्टार्ट की गई, जिसका फुल हिंदी में देखा जाए तो मुख्यमंत्री समान शिक्षा राहत सहायता और अनुदान है। ये हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा क्या किया गया है, अभी स्टार्ट किया गया है। अब क्यों स्टार्ट किया गया है इसको हम लोग पूरा जानेंगे। तो इसमें क्या हुआ है कि जो ई डब्ल्यू एस है, ई डब्ल्यू एस यानी जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है, यानी कि आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्ग हैं, उनके, उनको क्या किया गया है, निजी स्कूलों में, कहाँ पर, प्राइवेट स्कूलों में, प्राइवेट, क्योंकि ये जो आर्थिक रूप से जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं वो अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में शिक्षा दिलवा नहीं पाते हैं, तो उनके लिए ये स्टार्ट किया गया है कि वो क्या करेंगे, निजी स्कूलों में, प्राइवेट स्कूलों में फ्री शिक्षा, मुफ्त शिक्षा देने के लिए ये शुरू किया गया है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि ये योजना अभी हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर की सरकार ने हाल ही में ये मुख्यमंत्री मतलब समान शिक्षा राहत सहायता और अनुदान ChIrag_yojana शुरू की है। ये आपको ध्यान रखना है। और इसमें इसकी योजना के तहत वही ये इसमें मतलब ये इस योजना का लाभ उठा सकते हैं जिनकी आय जो है 1.8 लाख, 1.8 लाख वार्षिक, वार्षिक, वार्षिक होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, 1.8 लाख रुपए से कम है। वे निजी स्कूलों में क्लास सेकंड से क्लास एट तक, क्लास सेकंड से एट तक क्या कर सकते हैं, नामांकन करा सकते हैं। और 2 से 5 तक के छात्र प्रति छात्र 700 रुपये, छः से, छः से 8 तक के प्रति छात्र 900 रुपये और 9 से 12 तक प्रति छात्र 1100 रुपये की प्रतिपूर्ति सरकार इसके तहत करेगी। ये आपको ध्यान रखना है।
तो ये आपको क्लियर हो गया, बस ये ध्यान रखना ये इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए ये है। और 1.8 ये भी मैंने बता दिया है। और हरियाणा की ही एक योजना और है अधिगम, ई अधिगम योजना, जिसमें फ्री बच्चों को टैबलेट दिया जा रहा है। वो टैबलेट खाने वाली दवा नहीं दी जाएगी, इवन जो यूज़ की जाती है टैबलेट, ठीक है, शिक्षा के पर्पज़ से ये उनको दिया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। और ये जो हरियाणा के गुरुग्राम में I S I S A international solar alliance, इसका भी क्या है, हेडक्वार्टर है, ये भी आपको ध्यान रखना। और I S A, I S, I S A में टोटल कितने देश हैं, 102 देश शामिल हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ मैंने दे दिया, आप पढ़ लीजिएगा। तेजस्विनी शंकर ने 3 अगस्त 2022 को राष्ट्रमंडल खेलों 2022 की एथलेटिक्स स्पर्धा में पुरुषों की ऊंची कूद में कौन सा मेडल जीता है? तो कौन सा मेडल जीता है? कांस्य पदक जीता है। तो अभी मैंने कल पूरा रिवीजन कराया था, एक एक दिन छोड़ करके मैं ये पूरा रिवीजन कराती रहूँगी ताकि आपको भूलने भूलने, क्योंकि एक साथ जब पढ़ेंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, याद करने में थोड़ा डिफिकल्ट होगा, तो इसीलिए हर दूसरे दिन पर मैं पूरा इसको याद कराने वाली हूँ। तो तेजस्विन शंकर ने 3 अगस्त 2022 को राष्ट्रमंडल खेलों 2022 की एथलेटिक्स स्पर्धा में पुरुषों की ऊंची कूद में कौन सा मेडल जीता है? तो ये जीता है ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो ये 15वें नंबर के होंगे, कल हम लोगों ने डिस्कस बाकी किया था, तो ये कांस्य पदक हो गया। और अभी तुलिका मान, क्या नाम है उनका, तुलिका मान, इन्होंने जूडो में, जूडो में सिल्वर पदक जीता है, सिल्वर पदक जीता है। और गुरदीप सिंह, गुरदीप सिंह वेट लिफ्टिंग में, गुरदीप सिंह वेट लिफ्टिंग में क्या जीते हैं, कांस्य पदक जीते हैं, कांस्य पदक। और सौरभ घोषाल, सौरभ घोषाल ये स्क्वैश में कांस्य पदक जीते हैं। किसमें, स्क्वैश, स्क्वैश में इन्होंने कांस्य पदक जीता है। तो अभी तक यानी कल तक का जो मेडल है वो टोटल कितना है, 18 हो चुका है। ये भी आपको ध्यान रखना है। बर्मिंघम में हो रहा है, 22वें नंबर का हो रहा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में यूनेस्को ने किस राज्य के लंगत सिंह कॉलेज खगोलीय वेधशाला को दुनिया की महत्वपूर्ण लुप्तप्राय विरासत वेधशालाओं की सूची में जोड़ा है? किस आ, कह रहा है लंग, हाल ही में यूनेस्को ने किस राज्य के लंगत सिंह कॉलेज खगोलीय वेधशाला को दुनिया की महत्वपूर्ण लुप्तप्राय विरासत वेधशालाओं की सूची में शामिल किया है? तो कौन से राज्य में? बिहार। ये बिहार के मुजफ्फरपुर में, बिहार के मुजफ्फर, मुजफ्फर, एक मिनट गलत लिख गया, बिहार के मुजफ्फर, मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर जिले में ये स्टार्ट किया गया है और ये जो है 106 साल पुरानी है। ये जो खगोलीय वेधशाला है 106 साल पुरानी है। तो इसी को यूनेस्को के महत्वपूर्ण लुप्तप्राय वेधशाला की विरासत सूची में यानी UNESCO heritage list of endangered observation में शामिल कर लिया गया है। और ये जो लंगट सिंह कॉलेज है ये किसकी तर्ज पर बना था? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की तर्ज पर। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की तर्ज पर ये जो लंगत विश्वविद्यालय बना था इस परिसर में 100 वर्ष से भी पहले स्थापित ये हुआ था। कब हुआ था? 1916 में हुआ था, 1916 में ये स्थापित हुआ था। और ये 100 वर्ष से भी पहले ये स्थापित वेधशाला एवं तारामंडल अपना अस्तित्व लगभग यहाँ पे खो चुका है। यानी कि भारत का जो पहला तारामंडल था इसी कॉलेज में बना था और 1916 में इसकी स्थापना हुई थी। ये आपको पूरा और टोटल 100 साल से भी पुराना यानी 106 साल ये पुराना हो चुका है। ये भी आपको ध्यान रखना है, जिसको अभी लुप्त प्राय विरासत वेधशालाओं की सूची में जोड़ दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। और यूनेस्को की बात हुई है तो यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ये पेरिस में है। क्लियर। और टोटल कितने विश्व धरोहर है? विश्व धरोहर टोटल कितने हैं? 40 हैं, जिसमें से 7 आपके प्राकृतिक हैं और आपके 32 जो हैं, 32 आपके सांस्कृतिक हैं और एक जो है आपका वो मिश्रित है। और मिश्रित जो है वो कंचनजंगा है। वो कौन सा है? कंचनजंगा है। ये आपको ध्यान रखना है। अगर अमूर्त श्रेणी में पूछ ले कितने धरोहर हैं अमूर्त श्रेणी में, तो वो टोटल है 14। और 14 में नवीनतम जो है वो कौन सा है? दुर्गा पूजा को अभी कलकत्ता के दुर्गा पूजा को क्या किया गया है, इसमें डाला गया है ये। और नवीनतम इसमें देखा जाए तो नवीनतम कौन से हैं, तो वो है धौलावीरा। धौलावीरा कहाँ का है? गुजरात का। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना किस राज्य सरकार द्वारा स्टार्ट की गई है? स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना ये किस राज्य सरकार के द्वारा स्टार्ट की गई है? तो ये स्टार्ट की गई है आपके कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा। तो इसमें जो कर्नाटक के सीएम हैं, क्या नाम है? विश्वराज, विश्वराज बोम्मई, बोम्मई, उन्हीं के द्वारा ये जो कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं विश्वराज बोम्मई ने अपनी सरकार की, इनके जो सरकार है उसकी पहली वर्षगांठ के उपलक्ष्य में इन्होंने स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ किया है, जिसका उद्देश्य क्या है? ग्रामीण युवा को, ग्रामीण जो यूथ है, ग्रामीण जो युवा है उसको अन्य योजनाओं के साथ वित्तीय सहायता और कौशल प्रशिक्षण सहित 10 लाख लोगों को, कितने लोगों को ध्यान रखना है यहाँ पे? 10 लाख लोगों को, 10 लाख लोगों को रोजगार की दृष्टि से सशक्त बनाना है और स्त्री शक्ति स्वयं सहायता समूह के समान विपणन में भी क्या करना है, मदद करना है। और इन, इस पहल से क्या होगा, जो S C, S S T, sorry, S C है, एस टी है, वीमेन है, वीमेन मतलब महिलाएँ हैं, वर्किंग क्लासेस फार्मर्स हैं और अन्य लोगों सहित सभी वर्ग के लोगों को इसमें उन्हें क्या मिलेगी, मजबूती मिलेगी और राज्य को विकास की ओर ले जाने में क्या होगी, हेल्प मिलेगी। तो स्वामी विवेकानंद जो युवा शक्ति योजना है इसके इसके तहत प्रत्येक समूह के लिए डेढ़ लाख रुपए, प्रत्येक समूह के लिए कितने, डेढ़ लाख रुपए की बीज राशि के साथ अट्ठाईस हजार गांवों में से प्रत्येक में एक युवाओं का एक एस एच जी बनाया जाएगा। प्रत्येक युवाओं का क्या बनाया जाएगा, एक सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाया जाता है। और इसका उद्देश्य क्या होगा, जो अपने एस एच जी हैं उनको बैंकों और बाजारों से जोड़ने के अलावा लगभग पाँच लाख युवाओं को क्या करना है, स्वरोजगार के लिए सशक्त बनाना है। तो ये भी आपको ध्यान रखना, बस याद रखिएगा, युवा शक्ति योजना उनको सशक्त बनाना है, इसका है सशक्त बनाना है, रोजगार देना है, और किस फील्ड में, S H G, S H G, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपके लिए है, आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में देना है। कमेंट सेक्शन में आंसर देना है। तो इसमें आ, मैंने इसका आंसर भी दे दिया है, कौन सा इसका राइट है। बस आपको क्या करना है, फटाफट इसको पढ़ना है। यहीं तक मैं आपको दे रही हूँ, आंसर मैं नहीं दिखाऊंगी और आपको पीडीएफ में शेयर कर दूंगी। अगर आंसर नहीं पता होगा तो जा करके आप आंसर देख लीजिएगा। लेकिन अभी इस क्वेश्चन को कल मैंने बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया था। ये देखना है कि आपने उसको अच्छे से पढ़ा था, उस हिसाब से आप आंसर दे सकते हैं या नहीं। ये देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पॉलिटी की दृष्टि से तो दीजिएगा। यहाँ पे पांच ऑप्शन है, इन पांचों में से कौन सा सही होगा ये आपको वहाँ पे बताना है। वन टू थ्री फोर फाइव में से कौन सा सही है, तो सब सही है या कौन भाग लेते हैं ये आपको बताना है। चलते हैं अपने आ, कल के रिवीजन पर। इतना तो आपका हो गया, कल का रिवीजन करते हैं, देख लेते हैं। हाल ही में गूगल भारत के बारह शहरों में अपनी स्ट्रीट व्यू सर्विस लॉन्च की है, तो बारह नहीं दस में की है, इस हिसाब से गलत हो जाएगा, सही बताना है। तो इसने दो स्थानीय कंपनियों जेनेसिस इंटरनेशनल टेक महिंद्रा के साथ मिलकर इसे लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अगस्त 2022 को किस राज्य में आदिपुरम महोत्सव मनाया गया है? तमिलनाडु में मनाया गया है। किस राज्य ने छात्रों को मिशन डिजिटल जाति प्रमाण पत्र जारी करने के लिए मिशन भूमिपुत्र लॉन्च किया? असम। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में हाल ही में किसने शपथ ली है? सुरेश एन पटेल। ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य केरला। मनीषा रोपेटा किस देश से संबंधित है? पाकिस्तान से संबंधित है। ब्लूमबर्ग द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार एशिया की सबसे अमीर महिला कौन है? सावित्री जिंदल है। आरबीआई ने आरबीआई के द्वारा जारी वित्तीय समावेशन सूचकांक कितना रहा है? 56.4 रहा है। तंबाकू की खेती के संबंध में बताना है। यह एक सूखा, सहने योग्य, कठोर और कम अवधि में तैयार होने वाली फसल है, एकदम सही है। विश्व भारत विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक निर्यातक है, गलत है, और आपका ये स्टेटमेंट भी गलत है। दो अगस्त 2022 को भारतीय मिक्स्ड बैडमिंटन टीम ने बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम 2022 में कौन सा मेडल जीता? सिल्वर जीता है। देश भर में मंकी पॉक्स की स्थिति की निगरानी के लिए किसकी अध्यक्षता में टास्क फोर्स का गठन किया गया है? तो डॉक्टर वी के पॉल। तो ये आपको ध्यान रखना है। आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। उम्मीद है आपको एक सेशन पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करते हैं। कोई भी गलती हो, कोई कोई भी आपको प्रॉब्लम हो, कुछ भी समझ में नहीं है तो आप क्या करिए, कमेंट सेक्शन में जरूर बताया करिए, फीडबैक जरूर दिया करिए, ताकि हम कोई भी दिक्कत हो तो उसको सुधारा जा सके। हाँ, वॉइस की प्रॉब्लम आप लोगों ने कही है कि बहुत स्लो आती है, वो भी सॉल्व हो जाएगा, कल तक परसों तक सॉल्व हो जाएगा वो मैटर। बाकी आ, कोशिश करिए कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए और लाइक करना बिल्कुल मत भूला करिए और जो नए व्यूवर्स हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करिए। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, कल फिर नए क्वेश्चंस के साथ हम लोग मिलेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.